अभिनंदन है जी सभी का KRISHAV ART चैनल पर। आज हम आपको बंच वाला फ्लावर बनाना बताएंगे। और जैसे आप देख रहे हैं कि हमने पहले पेंसिल से ड्रॉ कर लिया है, उसके बाद हम कलर फिल करेंगे। हम सैप ग्रीन और ओकर येलो कलर से पत्तियां बनाएंगे। जो बड़ी और छोटी पत्तियां हैं वो सभी हम एक जैसी ही बनाएंगे। जैसे हम आप इस पत्ती में आप शेप देख रहे हैं, शेड कैसे बना रहे हैं, वैसे ही हम बड़ी पत्तियों में भी बनाएंगे। और सभी पत्तियां इसी तरह से ओकर येलो और सैप ग्रीन से बनाएंगे। अगर आप पत्ती में रेशे बनाना चाहते हैं तो आप बना सकते हैं, अगर आप रेशे नहीं बनाना चाहते तो आप सिंपल भी पत्तियां इसी तरह से बना सकते हैं, ये भी बहुत सुंदर लगती हैं। और सभी पत्तियों को हम अच्छी तरह से फिनिशिंग के साथ बनाएंगे ताकि हमें बाहर वाली साइड आउटलाइन करने की ज़रूरत ना पड़े। और बड़ी पत्तियां भी हम इसी तरह से बनाएंगे। और उसके बाद हम आपको फूल का जो बंच है वो बनाना बताएंगे। आपने जो नोक है पत्ती की वो तीखी ही रखनी है ऊपर से आगे वाली साइड। इस तरह से हम बड़ी पत्तियां भी बना लेंगे और उनमें भी हम रेशे बना देंगे। अगर आप नहीं बनाना चाहते रेशे तो सिंपल भी बना सकते हैं। और छोटे-छोटे फूलों का जो बंच है वो भी हम दो कलर से बनाएंगे, एक पर्पल कलर से जिसे हम मूव कलर कह देते हैं, उसका नाम मूव कलर है, और दूसरा कलर जो है हमारा वो पिंक है। और उसके साथ हम वाइट कलर लेके छोटे-छोटे फूल बनाएंगे। और पहले हम नीचे वाली जो साइड है बंच की उस पे हम पहले कलर फिल करेंगे और फिर उसके बाद जो है बंच बनाएंगे फूलों का। इस तरह से हम नीचे वाली साइड है जो वो हम जो भी कलर आपने, अ, बंच में डालना है वो आप ले सकते हैं। जैसे हमने ये पिंक कलर लिया है और ऊपर वाली साइड हम पिंक के साथ थोड़ा वाइट लेंगे ताकि लाइट दिखा सके हम ऊपर वाली साइड। और इसको हम अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। और ये कलर आपने थोड़ा पतला ही लेना है क्योंकि ऊपर से हम जो बंच बनाएंगे वो डबल हो जाएगा कलर, ताकि हमारा कपड़ा हार्ड ज़्यादा हार्ड ना हो सके, इसलिए हम इसे थोड़ा पतला ही रखेंगे। इस तरह से हमने फिल करके अच्छी तरह से और इसके ऊपर हम जो है फूल बनाएंगे छोटे-छोटे और एक बंच सा बन जाएगा फूलों का।
ये हमने बाहर वाली साइड वाइट कलर जो है वो बाहर वाली साइड लिया है फूल के और अंदर वाली साइड हमने पिंक कलर लिया है। और इसी तरह से हम सारे छोटे छोटे फूल बनाएँगे और जो फूल हमने बाद में बनाने हैं, ऊपर से बनाने हैं, उसकी जो पत्तियाँ हैं वो जो पहले वाले फूल बने हुए हैं उसके ऊपर से आ जाएँगी। इस बात का आपने ख्याल रखना है कि जो पत्तियाँ हैं वो ऊपर से आ जाए तो आपने ये नहीं सोचना कि ये गलत ना हो जाए कहीं। ये बंच में जो है नीचे वाले जो फूल हैं वो ढक जाते हैं उसके ऊपर से और फूल आ जाते हैं और बीच में हमने जो है येलो कलर का बूर भर दिया है और हमारा जो डिज़ाइन है वो कंप्लीट हो गया है। अगर हमारी वीडियो अच्छी लगी तो शेयर ज़रूर किया कीजिए और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए चैनल को ताकि हम।